हिंदु धर्म में पूजा पाठ के दोरान घी के दीपक जलाने का एक बहुत बड़ा महत्य है कोई भी पूजा बगैर दीपक जलाए संपन्न नहीं मानी जाती है लेकिन क्या आप जामते हैं कि जो दीपक आप देवताओं के सामने जलाते हैं आप सही दीपक जला रहे हैं या कहीं गलती से भगवान के सामने आप गलत दीपक जला रहे हैं दरसल हिंदु धर्म में दीपक का अपना एक खास महत्य होता है और पूजा के दोरान लोग घरों में घी के दिये जलाते हैं और इसमें कई लोग लंबी बाती का इस्तिमाल करते हैं तो कई लोग गोल बाती का इस्तिमाल करते हैं लेकिन आपको यह जान लेना चाहिए कि हर देवता के सामने गोल बाती का दीपक जलाना सुब नहीं माना जाता है ठीक उसी तरह लंबा बाती का दिव जो भोले नात के आगे नहीं चलाना चाहिए बड़ प्रिशे के नीचे विश्ण भगवान की पूजागर हो रही है तो इसमें भी नहीं जलाव हैं इस सब अस्थामा में बड़ा गोलबत्य का जलाव हैं तो अत्यधिक लाव मिलता है अन्य था सारी होता है रोकी बिर्धी होती है किस कारण लोग लंबे बाती का दिव जलाना चाहिए जिस प्रकार दीप में प्रकास की निकलता उस प्रकार लोग कामना करते हैं किसी प्रकार हमारा जीवन डीप के जलते हैं प्रकास मान होते रहे प्रकासित होते रहे हमारी परिवार फलते पुलते रहें किसी का यह द्योतक है दीप के जैसे हमलौ अमारे परिवार से जलाने से घर में स्थिरता और संपन्नता आती हैं इसे पूजा के समय जलाने से घर में सुख संविध्धी और वैभव आता हैं लेकिन गोल बाती का दीपक केवल भगवान भोलेनात भगवान विश्णु पीपल और वट व्रिक्ष के आगे ही जलाना चाहिए इन देपताओं के सामने भूलकर भी लंबे ब इतना हैं जिनके आगे केवल लंबा बाती का ही दीपक जलाना चाहिए जमुई से लोकल एटीन के लिए गुल्सन कश्चप की रिपोर्ट